नमस्कार, मैं रवीना MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की बड़ी खबर। नगर पंचायत के मुख्य कार्यकारी अधिकारी ने किया करोड़ों का गबन। नगर पंचायत के मोरगांव अर्जुनी में इन दिनों भ्रष्टाचार चरम सीमा पर पहुंच चुका है। जैसा कि इस नगरपंचायत की मुख्य कार्यकारी अधिकारी स्वच्छता मिशन की निधि को मनमाने मनमोजे तरीके से खर्च कर रहे हैं, ऐसा ही आरोप नगर पंचायत के नगर परिषद पर लगा है।
नमस्कार, मैं नेहा मिश्रा, आप देख रहे हैं MNS NEWS LIVE. हम यहाँ अर्जुनी के घन कचरा संकलन में मौजूद है। हम यहाँ पर आए हैं, यहाँ पर यहाँ के कुछ लोगों ने आरोप लगाया है कि यहाँ पे अ, भ्रष्टाचार हुआ है। ये भ्रष्टाचार एक कचरे घन कचरा रिलेटेड है और वो ये है कि यहाँ पे जो चीज़ें लगाई गई है लगाई गई है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो आरसीसी पाइप्स है, यहाँ पे आरसीसी पोल कहते हैं इन्हें। ये आरसीसी पोल जो है ये अ, मार्केट में इनकी जो रेट है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक सौ पच्चीस रुपये है इसकी। और ये सारे डैमेज पीस है यहाँ। हर पांचवें पोल के बाद एक आपको, यानी हर पांच डैमेज पोल के बाद आपको एक अच्छा पोल दिखेगा। आप देख सकते हैं ये एक अच्छा पोल है यहाँ पर, और फिर बाकी के सारे डैमेज पोल है यहाँ पे, देखिए हल रहे हैं। तो इस तरह की यहाँ पे पैसों की वो की गई है, यानी पैसे बढ़ाकर बिल बनाए हुए हैं। और जो कि अ, यहाँ की जो ब- नगर पंचायत है उसने ये 350 रुपए के हिसाब से लिए है, जिस जो कि मार्केट में सिर्फ 125 रुपए के दर पे उपलब्ध है। इसके वा- अलावा यहाँ पर ग्रीन नेट लगाई गई है। ग्रीन नेट का मैक्सिमम रेट जो है मार्केट में, वैसे तो ग्रीन नेट मार्केट में मीटर के हिसाब से मिलती है, बट यहाँ की नगर पंचायत ने ये मीटर से न लेते हुए स्क्वायर फीट के हिसाब से ली है। मीटर से ये नेट मिलती है अड़सठ रुपये या फिर ज़्यादा से ज़्यादा साठ या पचपन रुपए के आसपास ये मीटर से मिलती है। उसके बाद इन्होंने जो यहाँ पर ये स्क्वायर फीट के हिसाब से ली हुई जो नेट है, ग्रीन नेट, वो ली है अड़सठ रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से, यानी कि इनको एक मीटर की जो कीमत देनी पड़ी वो देनी पड़ी दो सौ बीस रुपये के अ, अ, आसपास ये कीमत अ, ग्राम नगर पंचायत ने ली हुई है। अब यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ पर जो ग्रीन नेट लगी हुई है इसकी क्वालिटी देखिए आप, और इसे कह नहीं सकते कि ये अड़सठ रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से ली गई थी। ये किसी भी तरह से जायज़ नहीं है कि आप इस तरह पब्लिक का जो पैसा होता है वो इस तरह वेस्ट करें। यहाँ पर हमारे साथ शिवसेना के नगर सेवक अ, मौजूद है। इन इन लोगों की कंप्लेंट है कि यहाँ पे भ्रष्टाचार हो रहा है और इस भ्रष्टाचार के मद्देनज़र हम लोग यहाँ पर आज आए हैं, हमारी पूरी टीम आई है और यहाँ का पूरा सर्वे करने के बाद हमें जो पता चला है वो ये कि यहाँ वाकई में भ्रष्टाचार हुआ है, जो कि एक सौ चालीस रुपए के जो पोल है वो यहाँ पे तीन सौ पचास रुपए के खरीदे गए हैं और जो पचपन पचास रुपये स्क्वायर फीट पचपन पचास रुपए मीटर के हिसाब से जो ग्रीन नेट मिलती है वो यहाँ पे अड़सठ रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से खरीदी गई है, जो कि लगभग दो सौ बीस रुपये मीटर होता है। तो हम जानते हैं कि और क्या यहाँ पे भ्रष्टाचार है और ये जो भ्रष्टाचार ये किया गया है ग्राम नगर पंचायत के ओर से, वो क्यों किया गया है? हाँ मैम।
घन कचरा संकलन ये शिवो का अपना हेड है करके उसने हमको कहा था। और उस जब हमने उससे जानकारी लिया और बाकी बिल की मांग की, उस समय वो जीपीएफ ट्रैकर करके आता है।
जी।
हाँ उसका एक हाँ जीपीएस ट्रैकर तो उसका एक सच सामने आया कि वो एक ट्रैकर मेरे हिसाब से मार्केट रेट में दो सौ दो से ढाई हज़ार है।
मार्केट वैल्यू दो से ढाई हज़ार रुपये है मार्केट वैल्यू।
और उसका जब हमने बिल देखा तो वो बिल में तेरह हज़ार आठ सौ पीस उसका छः सौ रुपये कुछ
तेरह हज़ार आठ सौ रुपये का एक पीस लिया है, जो कि पंद्रह पीस लिए उन्होंने, और छः सौ पचास रुपये इंस्टॉलेशन चार्जेस। <clears throat> यानी इस तरीके से उन्होंने वो एक चीज़ चौदह हज़ार दो सौ कुछ रुपए में खरीदी है, जबकि उसकी मार्केट वैल्यू देखा जाए तो दो हज़ार या अर्जुनी तक आते आते डबल भी हो जाए तो भी चार ही हज़ार हो सकती है विथ जीएसटी वगैरह, लेकिन उसकी कीमत बहुत ज़्यादा ली गई है,
यानी सीधा सीधा दस हजार रुपये एक्स्ट्रा लिए जा रहे हैं। तो ये जो दस हजार रुपये जो एक्स्ट्रा लिए जा रहे हैं उसमें आपको क्या लगता है कि ये क्या है?
एक्स्ट्रा लिए जा रहे हैं।
यानी ये गबन कर दिए जा रहे हैं या फिर उससे और कुछ यूज हो रहा है?
नहीं, ये तो अभी वो सीओ मैडम ही बताएंगे ना, क्योंकि वो हमेशा कहते रहते उनको पूछने के बाद कि हमारा हेड है, हमारा हेड है, स्वच्छ महाराष्ट्र हेड हमारा हेड है, हम ही खर्चा करेंगे।
हमारा हेड है और उसमें उसने वो कहा है कि ये हमारा हेड है और हमने स्टैंडिंग कमेटी को विश्वास में लेके किया है।
उनको क्या पचास हज़ार तक,
तो हो सकता है इसमें और भी कोई मतलब इसका हाथ हो।
पचास हज़ार का वो
जी, यानी उनका कहना यह है कि ये हमारा हेड है, हमने स्टैंडिंग कम्युनिटी को विश्वास में लेकर किया है, तो ये कुछ भी कर सकते हैं।
कुछ भी कर सकते ये स्टैंडिंग को अगर विश्वास में लिए तो गाँव भी बेच सकते
नहीं तो स्टैंडिंग को विश्वास में लेने के बाद ऐसा तो नहीं हो सकता कि मीटर का वैल्यू हटाकर आप स्क्वायर फीट के हिसाब से ले लें।
अब वो तो शिव
ये एक लॉजिकल यानी एक बौद्धिक स्तर की बात है कि अगर आपको कोई चीज़ एक मीटर में अगर सस्ती पड़ रही है तो आप स्क्वायर फीट के हिसाब से क्यों लेंगे? अगर ली जा रही है इसका मतलब कहीं ना कहीं जनता के साथ धोखा हो रहा है, क्योंकि ये पैसा कुछ इनका तो है नहीं, ये टैक्स पेयर्स जो है उनका पैसा है, तो ये इस तरह क्यों यूज़ किया जा रहा है? इसका कुछ
ये तो अब मैडम वो सीओ मैडम ही बता सकती हैं ना किस लिए वो ज़्यादा का पैसा पे कर रही है, किसको कर रही है।
तो इसके जो सारे बिल्स वगैरह ये सब आपके पास
सभी बिल हमारे पास अवेलेबल है, आप बोलो तो मैं अभी दिखा दूँ बिल। बिल है तभी ये बातें हो रही है, तभी हमको मालूम हुआ, ऐसे तो कुछ पता ही नहीं था।
पूरा बाय प्रूफ है हमारे पास।
मैं मेरे को तो दो महीने हो गया मैं नगर पंचायत में चुन के आया, मैंने जब देखा पूछा तो कुछ बताए उनको तैयारी नहीं थी। फिर मैंने क्या किया, हमने बिल कलेक्ट करना चालू कर दिया। जब बिल कलेक्ट किए तो उसमें ऐसे बहुत सी चीज़ें सामने आई है जिसको देख के तो आदमी चकरा जाता है।
कुछ कुछ बिल मैंने तो पहले से ही लेकर रखा था और कुछ बिल हमने संभाल के लिया है। अब अर्जुनी में किसी जगह कई जगह तो अभी जेरोक्स का बिल का बता रही हूँ मैं।
अब अर्जुनी मोरगांव में
एक जेरोक्स अपने अर्जुनी मोरगांव में कितने में आती है एक्चुअली जैसे मतलब एक रुपये नहीं डेढ़ रुपया नहीं पचहत्तर पैसे।
गवर्नमेंट रेट है पचहत्तर पैसा, पचहत्तर पैसा गवर्नमेंट का अगर ठेका है।
हम डेढ़ रुपये से खरीदते हैं गांव के गांव में, गांव के गांव में डबल रेट
तो हम वो दो रुपये से ख़रीदते हैं गाँव के गाँव में।
डबल रेट में दो जेरॉक्स का बिल निकाला है इन्होंने।
इन्हें निकाला है या वो जेरोक्स वाला ही देता है?
बिल पे हो गया, बिल पे हो गया इनका, वो जेरॉक्स वाला बिल देता है, ये उनको पे कर
नहीं नहीं पे हो गया है दो रुपए के रेट से।
तो वो
देते हैं।
निकाल पे कर
जेरोक्स वाले से नॉर्मली आपने कभी ये चीज़ की है कि कभी कॉपी निकाली है और उसने आपसे पचहत्तर पैसे लिए हैं?
नहीं नहीं, वो पचहत्तर का नहीं, इन्होंने दो रुपए के हिसाब से ही उसको टेंडर दिए है ना।
टेंडर ही दिया है उसको।
जी, यानी पचहत्तर पैसे का कोई हिसाब ही नहीं है।
नहीं है, जबकि नहीं क्या बाकी और कोई और लोगों के भी टेंडर थे, पर पता नहीं क्यों हेतु पुरस्पर बोलो या कुछ बोलो तो आगे वाले का ही टेंडर पास हुआ है, जबकि डेढ़ रुपए या पचहत्तर पैसे के भी वहाँ पे ये लगा के उन्होंने के टेंडर भरे हुए थे।
पचहत्तर पैसे की बात नहीं, वो बाप है तो।
जी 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 जी। तो यानी ऐसा है कि कम कीमत में नहीं, ज़्यादा कीमत में नगर पंचायत अपना जो वो है वो साध रही है, निशाना लगा रही है जनता के पैसों पर, इसी तरह से बोला जाएगा, है ना?
हाँ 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 यही बोला जाएगा।
हमने अभी यहाँ पे अ, हमारे साथ जो दो लोग जुड़े हुए थे, जो यहाँ के शिवसेना के नगर सेवक लोग हैं, हम इनसे जुड़े थे। इन्होंने हमें और एक चीज़ का खुलासा किया कि यहाँ पे जीपीएस ट्रैकर के बारे में उन्होंने बताया, जो कि मार्केट वैल्यू अगर ट्रांसपोर्टिंग पकड़ते हैं तो चार हज़ार तक जाती है, जिसमें इंस्टॉलेशन चार्जेस इंक्लूड होता है। और यहाँ पर जो बिल फटा है उसका नगर पंचायत की ओर से वो चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास फटा हुआ है, जिसके बिल इनके पास मौजूद है। हम इसी तरह के भ्रष्टाचार को लेकर आगे बढ़ते रहेंगे और हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस भ्रष्टाचार की कड़ी से कड़ी जोड़ने के लिए इस घन कचरा जो यहाँ पे जो जमा होता है, यहाँ पे जो कचरा होता है, इस कचरे को यहाँ डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, यानी बांटा जाता है। ये कचरा सूखा, गीला और यानी इसमें एक पॉलीथीन अलग होती है, पेपर अलग होता है, कपड़े अलग होते हैं। हर जो चीज़ है उसका इन लोगों ने एक विभाग, एक गढ़ बनाया हुआ है। वो गढ़ के हिसाब से ये जो कर्मचारी यहाँ पर है ये उसे अलग करते हैं। अब आप अलग करने का तरीका देखिए, यहाँ पर जिस तरह से ये हो रहा है, ये सोचिए कि ये आम जिंदगी में यूज़ होने वाला कचरा है जिसमें सब हो सकता है, कांच हो सकता है, इसमें कुछ जहरीली चीज़ें हो सकती है, कोई रैट किलिंग हो सकता है। सारी चीज़ें रहने के बाद ये हाथ से ये सफाई कर रहे हैं। इन लोगों का भी आरोप ये है कि इन्हें सिर्फ एक ही बार ग्लव्स और मास्क दिया गया, उसके बाद बाकी लोगों को आप देख सकते हैं इन लोगों ने मास्क भी नहीं लगाया हुआ है, इनके हाथ में सेफ्टी ग्लव्स भी नहीं है। और यहाँ पे मौसम देखिए किस तरह का है, शेड में ये लोग काम कर रहे हैं, पैरों को जख्म हो जाती है और हाथ छिल जाते हैं और उसके बावजूद भी कोई सेफ्टी प्रिकॉशन नहीं है। तो ये लेबर क्या इंसान नहीं है? इस तरह की यहाँ पे मुझे देखने के बाद तो यही महसूस हो रहा है कि ये इंसानों, इन लोगों को इंसान न समझते हुए जानवरों की भांति ट्रीट किया जा रहा है नगर पंचायत की ओर से, जो कि एक बेसिक सेफ्टी प्रिकॉशन होनी चाहिए, जो कि मिलनी चाहिए। आप ये जो है यहाँ पे जो कचरा है इसमें बेबी डायपर्स है, यहाँ पर यह भी हो सकता है कि यहाँ सैनिटरी नैपकिन्स भी हो, ये भी हो सकता है कि कोई बीमार व्यक्ति हो जिसकी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हो, अगर यहाँ पे एक भी अगर निडल हो या सिरिंज हो, सुई हो, जो इंजेक्टेड हो, ये लोग किसी भी बीमारी का शिकार हो सकते हैं। यानी ये एक बोल सकते हैं कि जानलेवा काम ये लोग कर रहे हैं, अपने आप से खेल रहे हैं, और जिस पे नगर पंचायत बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है। कब से काम कर रहे हैं यहाँ पर?
अभी तीन साल हो गए। अभी ये क्या? अभी हो गए तीन चार महीने हो गए।
तो तीन चार महीने में कितने बार ग्लव्स मिले?
हमको एक ही बार मिला।
अभी मास्क भी नहीं है?
नहीं है।
आप लोगों की डिमांड क्या है, आपको कितने ग्लव्स मिलने चाहिए?
अभी वो तो नहीं प
रोज के हिसाब से, यानी ये ग्लव्स क्या एक बार में फट जाता है?
हाँ।
फट जाता है, यानी आप पकड़ लीजिए कि तीस दिन के तीस ग्लव्स मिलने चाहिए और तीस मास्क मिलने चाहिए, बराबर?
हाँ हाँ।
जो आपको मिल ही नहीं रहे, सिर्फ एक बार नाम के लिए आपको दे दिया गया। क्या कह रहे भैया?
पाँव में जूता नहीं है कांच गड़ते हैं। ये कचरे में देखो कुछ घातक पदार्थ आते हैं वो भी मिलते हैं तो सिर्फ अपने हाथ से हाथ को गढ़ते हैं। हाथ से साफ।
इसमें सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे देखिए, अब ये भी बता रहे हैं, उन्होंने भी बताया कि इनको नगर पंचायत में सिर्फ एक ही बार इनको मास्क और ग्लव्स दिए। इनकी डिमांड ये है कि इनको तीन तीस मास्क और तीस ग्लव्स दिए जाए, क्योंकि ये जो ग्लव्स है ये एक ही दिन में फट जाते हैं। हम इनकी मजबूरियों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, पर इनका काम है, इनकी रोजी रोटी है, बट इसका मतलब ये नहीं कि नगर पंचायत अपनी मनमानी करते रहे। अभी हम दूसरे स्पॉट पे पहुँचे, ये भी अर्जुनी का यही घन कचरा और स्वच्छ भारत अभियान नगर पंचायत अर्जुनी के अंडर में आया हुआ है। यहाँ पे इन्होंने शौचालय बनवाया हुआ है। अब आप मेरे बाजू में देख सकते हैं, यहाँ एक टाका बना हुआ है। ये एक टाका बना हुआ है। ये टाके की लगभग कीमत मजूरी वगैरह पकड़ कर भी अप्रॉक्स अगर कोई ठेकेदार इसकी वैल्यू अगर निकाले तो ज़्यादा से ज़्यादा आठ से दस हज़ार रुपये के बीच में ये टाके की वैल्यूएशन है, जिसकी नगर पंचायत ने कीमत अदा की है चौबीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। ये इसकी एग्जैक्ट कीमत है, यानी पच्चीस हज़ार रुपये इस टाके के लिए सैंक्शन किए गए हैं। ऐसे अर्जुनी में दो टाके बनवाए गए हैं जिसकी कीमत पचास हज़ार रुपये पे की गई है नगर पंचायत की ओर से। अब ये किस तरह का भ्रष्टाचार है ये तो आप देख सकते हैं। यानी पच्चीस हज़ार में आप ऐसा सोचिए कि ये पच्चीस हज़ार लायक टाका भी नहीं है। हम मान सकते थे अगर वहाँ से यहाँ तक टाका होता और पानी की मात्रा उसमें ज़्यादा रखने के लिए अगर उस टाके को बड़ा बनाया होता तो हम मान सकते थे कि ये पच्चीस हज़ार का टाका है, बट ये पच्चीस हज़ार का टाका है नहीं, दस हज़ार की इसकी वैल्यूएशन है मार्केट में। या अगर हम किसी ठेकेदार को ठेका देकर भी बनवाते हैं तो मजदूरी ये सारी चीज़ें पकड़कर ये ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार में ये टाका बन जाता है घर पर। और इसकी कीमत ग्राम पंचायत ने जो अदा की है वो की है, नगर पंचायत ने जो अदा की है वो ये की है पच्चीस हज़ार रुपये। ये किस तरह का प्रशासन नगर पंचायत यहाँ चला रही है, इस पर तो एक सवालिया निशान लगा हुआ है, जिसका जवाब शायद सीओ मैडम को देना पड़ेगा। अभी हम तीसरे स्पॉट पर पहुंचे हैं अर्जुनी के, ये भी नगर पंचायत की ओर से यहाँ पे दो कचरे के डिब्बे लगाए हुए हैं, गीला कचरा और सूखा कचरा के अंतर्गत। अब ये जो गीला कचरे का जो कंसेप्ट है, गीला कचरे का कंसेप्ट ये है कि जब आप कचरा ड्रम में डालते हैं तो वो ड्रम में से पानी रीस जाना चाहिए, यानी पानी अलग हो जाना चाहिए। यहाँ डालिए, इसमें गड्ढे होने चाहिए थे नीचे, जो कि यहाँ पे है नहीं, जिससे जो गीला कचरा है वो अंदर के अंदर जमा होगा, उसकी बास आएगी। बास आने के बाद ये जो बना है, ये बोला जा रहा है कि ये हेवी स्टैंडर्ड, इन लोगों के नगर, जो नगरपंचायत है, इनका कहना ये है कि हेवी स्टैंडर्ड का लोहा है, पर आप देख सकते हैं ये पतरा है, ये लोहे का पतरा है, जिसकी हार्डली हार्ड जो कॉस्टिंग होगी, यानी जो कीमत होगी वो होगी चार से छः हज़ार के बीच, जिसका नगरपंचायत ने जो मुआवजा दिया है, यानी जो अमाउंट पे किया गया है, जो बिल इशू हुआ है, वो हुआ है बारह हज़ार के लगभग। और ये बारह हज़ार का जो बिल है ये सिर्फ इन दोनों का नहीं है, ऐसे इस गांव में बीस कचरे के डिब्बे लगाए हुए हैं, दो इस तरह के दो डिब्बे लगाए हुए हैं, जिनका कॉस्टिंग मार्केट में छः हज़ार के आसपास होना चाहिए, मैक्स टू मैक्स, यानी ज़्यादा से ज़्यादा छः हज़ार के आसपास होना चाहिए। और जिसका नगरपंचायत ने जो बिल भरा है वो भरा है बारह हज़ार का। ये इनका तीसरा खुलासा है भ्रष्टाचार का। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सूखा कचरा है, इस सूखे कचरे के डिब्बे में यहाँ गड्ढा हो गया है अभी से, देख लीजिए वो उधर से गड्ढा। अभी तक हमने जितनी भी बातें देखी, अभी हम ये तीसरे स्पॉट पर पहुंचे हैं। अभी हम एक मेन स्पॉट पर इसके बाद जाएंगे, जो कि एक बहुत नैतिक मुद्दा है महिलाओं के, महिलाओं को लेकर। हम वहाँ पहुँचेंगे और उसके बाद हम आपको आगे की कहानी बताएंगे कि उसके जगह पे क्या हो सकता था। अब ये उस क्या है, ये हमें तो उस स्पॉट पर जाने के बाद पता चलेगा। बट यहाँ पे जो भ्रष्टाचार हो रहा है इतने पैसों का, अब बीस ऐसे लगे हुए हैं बारह हज़ार के हिसाब से, तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने अमाउंट का भ्रष्टाचार है। ये भ्रष्टाचार जो है ये मिली भगत है किसी की, या फिर ये जानबूझकर किया जा रहा है, ये तो पर्दाफाश तभी होगा जब अधिकारी इस पर हमसे बात करेंगे। और हमसे बात करते करने के लिए उन्हें हमारे सामने आना पड़ेगा, और सामने आने के लिए हमें नहीं लगता कि हमने उनके सामने इतने सारे प्रूफ्स रखे हुए हैं कि वो शायद ही इस पर हमसे बात करना चाहे। पर अगर आते हैं तो जनता उनके, हम जो सवाल उनसे जनता के, जनता जो हमारे माध्यम से उनसे सवाल जानना चाह रही है, जिनके जवाब जनता को चाहिए, वो अगर देने के लिए तैयार है तो हम ये चाह रहे हैं कि हम उनसे आपस, यानी हम उनसे आ, सामने सामने बात करें और जनता के सामने बताए कि क्या हो रहा है, यानी एग्जैक्टली वास्तविकता क्या है इस भ्रष्टाचार के पीछे। ये हो सकता है कि सीओ मैडम के ऊपर भी कुछ लोग हो, सिर्फ सीओ मैडम पे हम ब्लेम नहीं करना चाह रहे हैं क्योंकि वो उस पदभार को संभाले हुए हुई है, उनको उसकी बाकायदा वेतन मिलता है उसका, उसके बावजूद ये भ्रष्टाचार यहाँ पर हो रहा है। और ये सिर्फ हज़ारों की बात नहीं है, ये लाखों का भ्रष्टाचार यहाँ पर हमारे अभी तक के सर्वे में नज़र आया है। तो हमारे साथ जुड़ने के लिए और एक नैतिकता से जूझने वाले यानी महिला जिस नैतिक समस्याओं से जूझती है उस समस्या से जूझने वाले टॉपिक पे हम इसके अगले पड़ाव पर मिलेंगे। हम अभी यहाँ मौजूद है, ये नग, अर्जुनी का गुजरी का एरिया यानी मार्केट प्लेस है, बाजार वाला एरिया है। यहाँ पे एक सार्वजनिक शौचालय ये बनवाया गया है जिसका जो नल है वो सिर्फ सुबह एक बार आता है, उसके बाद ऊपर यहाँ पे टंकी नहीं लगाई हुई है। और आप देख सकते हैं दोनों भी टॉयलेट्स पे यानी दोनों भी शौचालय पर ताले लगे हुए हैं बड़े। यहाँ के कुछ न, ये जो स्थानीय निवासी हैं यहाँ के, उनका कहना ये है कि ये जो ताले का जो चाबी है वो यहाँ के किसी स्थानिक व्यक्ति के पास नगर पंचायत ने दिया हुआ है। ये ऐसा क्यों किया गया है ये तो नगर पंचायत ही जाने, बट ऐसा कोई प्रशासन में रूल नहीं है कि सार्वजनिक शौचालय पर ताला लगाया जाए और ये किसी को व्यक्तिगत हस्तगत किया गया है। अब क्यों किया है ये तो यहाँ का प्रशासन ही जवाब दे सकता है इस पर। हम डालते हैं नज़र यहाँ के वॉशरूम पर यानी यहाँ के शौचालय में।
ये एक सैनिटरी नैपकिन की मशीन है।
हम्म।
हमने नगर पंचायत ने एक लाख उनसठ हजार की सिर्फ दो।
हम्म।
दो इसकी मार्केट वैल्यू क्या होना चाहिए?
वो
टीन का टपरा है।
दो से ढाई हज़ार के समझ।
नहीं जी, सात हजार ज़्यादा से ज़्यादा।
होंगी महंगी,
एक लॉक।
पंद्रह बीस की भी होंगी, वैसा कुछ नहीं हो सकता है। इलेक्ट्रॉनिक
अब ये सिक्का कहाँ डालना पड़ता है मैम? ओके, यानी ये इमरजेंसी सुविधा बनाई गई है लड़कियों के लिए, लेडीज बोलो जो भी, यही।
लड़कियाँ बोलो, लेडीज बोलो।
आप ही डालो अभी, आप ही चेक करो ना,
ओके, कहाँ से डालना है?
ये देखो, ये कोई नहीं, यहाँ से डालना है ऊपर से।
हाँ, डाल दिया,
डाल दिया इसको, आप
घुमा दिया।
घुमा दिया। देखो आप आ रहा क्या उसमें?
नहीं,
ठोको
ठोको फिर उसको उस साइड से ठोको।
इट्स नॉट वर्किंग.
फिर से लो, वो बटन घुमाओ ना फिर से।
हाँ अभी
पैसा गया। नहीं, अभी तो आना चाहिए।
पैसे तो गए अंदर।
Rotate the knob 360। Okay okay, चार बार घुमाने पर एक सैनिटरी पैड आता है। ओके, ये सैनिटरी नैपकिन्स का क्वालिटी है, ये देख सकते हैं आप।
क्वालिटी देखो।
ये क्वालिटी एकदम एकदम चीप तरीके का है। शायद हम जैसे लोग ये सजेस्ट नहीं करेंगे कि कोई भी लेडीज़ इस तरह का सैनिटरी पैड यूज़ करे, क्योंकि ये एक हाइजीन रिलेटेड चीज़ है जिससे संभवतः आपके अ, जो आपके जो वैयक्तिक अंग होते हैं वो इससे क्षतिग्रस्त हो सकते हैं, यानी इससे बीमारियां हो सकती है। और ये एक मूलभूत कारण है यूट्रस कैंसर का, जो कि गर्भाशय का जो कैंसर होता है औरतों में, इसकी एक लिमिटेशन होती है। ये जो पैड्स होते हैं ये चार या पाँच घंटे के ऊपर चेंज करने पड़ते हैं। उसके अलावा इसका क्वालिटी अच्छा होना चाहिए। आप देख सकते हैं शायद इसके अंदर जो इसके अंदर जो मटेरियल यूज़ हुआ है वो आप देखिए, ये कॉटन यूज़ किया गया है, बट ये आ, आ, क्या बोल सकते हैं, एब्जॉर्बिंग कॉटन नहीं है। यानी इसमें अगर आप किसी भी लिक्विड को फ्लो करेंगे तो ये डिस्पोज होगा, यानी ये फैलेगा और ये एब्जॉर्ब नहीं करेगा। एब्जॉर्ब नहीं करेगा इन द सेंस आपका जो यूरिनल पोर्शन होता है, जो वजाइनल पोर्शन होता है, वो रिएक्ट करेगा और ये भी हो सकता है कि आपको इससे बीमारी हो सके। हम ये इसलिए नहीं बता रहे हैं कि ये यूज़ करना बंद कर दे लेडीज़, ये सेफ्टी प्रोडक्ट है। हम सिर्फ इसलिए बता रहे हैं कि ये जो मशीन यहाँ लगी हुई है ये चार बार रोटेट करने के बाद होती है। ऊपर से इसकी जो कीमत यहाँ पे नगर पंचायत ने जो अदा की है वो की है एक लाख साठ हज़ार रुपये, मीन्स एक लाख उनसाठ हज़ार रुपये। दो मशीन के इन्होंने एक लाख उनसाठ हज़ार रुपये यहाँ पे किए हुए हैं, जबकि आप देख सकते हैं इसका क्वालिटी ये एकदम टीन की बनी हुई है। अगर ये शायद शौचालय अगर खुला रहे तो ये कभी भी डैमेज हो सकती है, यानी कोई भी व्यक्ति आकर इसे पाँच रुपये बिना डाले भी इसको निकाल सकता है डायरेक्ट। तो ये इस तरह का यहाँ पर भ्रष्टाचार हमें नज़र आ रहा है। पता नहीं हम हमारे माध्यम से ये सरकार तक पहुँचा पा रहे हैं या नहीं पहुँचा पा रहे हैं, बट हमारा एक ही उद्देश्य है कि यहाँ की जो जनता है उनके साथ ये सारी जो खिलवाड़ हो रहा है ग्राम पंचायत की ओर से वो ना हो, नगर पंचायत की ओर से ये ना हो, क्योंकि इसका जो क्वालिटी है ये ज़्यादा से ज़्यादा चालीस पैंतालीस हज़ार के आसपास होनी चाहिए मशीन, जिसकी डबल कीमत यहाँ की नगर पंचायत ने दी है। ये जो ये जो सैनिटरी पैड्स की मशीन यहाँ लगाई हुई है, इसकी जो एक बेसिक जगह होती है, एक जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, ये ऐसी जगह पर लगी होनी चाहिए जहाँ पे लड़कियों की आवाजावक है, जहाँ पर कॉलेज है, जहाँ पे स्टूडेंट्स है, जहाँ पर बस स्टैंड है, जहाँ पर रेलवे स्टेशन है, उस जगह पे ये आपातकालीन समय पे औरतों के काम आने वाली चीज़ है, जो कि एक ऐसे शौचालय में लगाई गई है। बाजार का भी एरिया जो है ऐसे शौचालय में लगाई गई है जो शौचालय 24 घंटे बंद रहता है, जिसके ताले की चाबी यहाँ के किसी स्थानिक नागरिक को दी गई है। अब वो किसके मद्देनज़र दी गई है, किसने हस्तांतरित की है, ये तो यहाँ के नगर पंचायत के जो लोग हैं, अधिकारी है, वो लोग हमें बताएंगे। बट इसकी जो सही जगह है वो एक खुली जगह पे होनी चाहिए जहाँ पे एक महिला पाँच रुपये डालकर थ्री तीन सौ साठ की डिग्री पर इस नॉब को घुमाए और उसके बाद ये नैपकिन निकले। बस हमारा प्रशासन से गुजारिश ये है कि महिलाओं की सुरक्षा पर जहाँ पे नरेंद्र मोदी स्वच्छ भारत अभियान चला रहे हैं, उसी के तहत महिलाओं की सुरक्षा पर ध्यान दे प्रशासन और इस तरह के न्यूनतम दर्जे के सैनिटरी नैपकिन्स ना यूज़ हो इस तरह के प्रोजेक्ट में जो कि गवर्नमेंट महिलाओं के लिए ला रही है। तो हम इसके आगे की कड़ी के लिए अब यहाँ के स्थानिक अधिकारियों से बात करेंगे और अधिकारियों से बात करने के लिए और उनकी वार्तालाप सुनने के लिए।
भ्रष्टाचार अगर चाहे तो देश का खत्म हो सकता है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इनका स्वच्छता मिशन ही भ्रष्टाचार की जड़ बन चुका है।
पानी कहाँ से लाएगा? मैडम ने उस दिन मुझको क्या बोले कि हम अगर इमरजेंसी में आ गए, ठीक है, फिर हम बाथरूम जाएंगे, तो मैं मैडम का सवाल मैडम से बोलती हूँ, आप इमरजेंसी में आ गए और लैटरिन में चले गए, ठीक है, अब बाथरूम बैठ गए, अब आपको पता चला कि पानी तो है ही नहीं, तो आप घर जाओगे, नगरपंचायत जाओगे कि यूं ही चले जाओगे घर? हमको क्या करना है, नगरपंचायत का है, गंदा होगा तो होगा, सार्वजनिक जगह की है, यही बात आती है ना।
हम्म। पर यहाँ ताला क्यों लगाया था?
मैंने ताला नहीं लगाई थी, खुला ही था ये, क्यों
तो ये ताला किसका है? नगरपंचायत ने दिया है या आपका पर्सनल है?
मैंने ऐसे ही लगा दी थी हुआ था ताला यहाँ का, इसलिए क्योंकि लोग
क्यों लगा दिए थे ऐसे? तो यहाँ पहले नगरपंचायत का ताला था या नहीं था?
हाँ था, था।
पहले था ताला, वो टूट गया, उसके बाद आपने अपना ताला लगाया।
हाँ, फिर वो हाँ, फिर मैंने लगा दी। वो टूटा कैसे मुझे नहीं, नहीं वो टूटा
सार्वजनिक शौचालय ताला लगाने के लिए होता नहीं, पर सार्वजनिक शौचालय पर आप ताला नहीं लगा सकते, ये आपको पता नहीं?
मैं ताला नहीं लगा सकती। मैं इन लोगों को हमेशा बोल रही हूँ कि यहाँ पर पानी की सुविधा कर दो, नली का पानी पूरा मेरे घर तरफ जा रहा है, नली बनवा दो, तो ये इन लोग कुछ सुनते नहीं मैडम।
यानी ये सुनते नहीं इसलिए आपने ये किया। आपके अगर बच्चे हैं, यानी ये सोचिए कि आप अपने बच्चे की सुरक्षा के लिए ये चीज़ किया।
हाँ, एक बच्चा है और मेरे लड़के को सिकल सेल है, उसको तो और ऑलरेडी एक के ऊपर एक बीमारियां होते रहती है।
हाँ, तो ये गंदगी से उसको और तकलीफ हो सकती है।
गंदगी से बचाने के लिए मैं, क्योंकि कोई भी शौचालय जाएगा
यानी नगरपंचायत का काम है पानी की व्यवस्था करके देना और आपको नाली बना के देना, क्योंकि आपको तकलीफ हो रही है।
उसके बाद अगर आपत्ति उठाएंगे और इनको कहेंगे कि ताला लगा रहे, तो ये जो सजा देंगे हमको मंजूर है।
जी धन्यवाद। हमने यहाँ के स्थानिक जिनके पास इन जिन्होंने ताला लगाया उनसे बात कर ली है। इनका कहना यह है नगरपंचायत ने यहाँ पहले ताला लगाया हुआ था, वो टूट गया था, उसके बाद इनको असुविधा हो रही थी क्योंकि पानी नहीं है, पानी नहीं होने की वजह से यहाँ पे से पानी बहता है और ये बहता हुआ पानी उनके घर के पास से गुजरता है और इनके घर में जो बच्चा है उसको सिकल सेल का प्रॉब्लम है, जिसके वजह से वो बार-बार बीमार हो सकता है और इस गंदगी से वो और ज़्यादा बीमार हो सकता है, इसलिए इन्होंने मजबूरी में वो ताला यहाँ पर लगाया हुआ था। पर हम इसके लिए भी यहाँ पे हमने इनसे बात की है। आपका नाम?
सुनीता मड़का।
इनका नाम सुनीता मड़काम है। इनसे हमने यहाँ पे बात की है और बात करने पर हमें ये पता चला है कि इनका कहना ये है कि नगरपंचायत इन्हें ये दो सुविधाएं यहाँ पर दे दे, उसके बाद नगरपंचायत अपने हिसाब से अपना प्रशासन चला सकती है। MNS NEWS LIVE देखने के लिए धन्यवाद।
MNS NEWS LIVE की खबर देखने के लिए एमएनएस हिंदी ऐप आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद।